नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी एक नैतिक कहानी है। रघु जल्दी से बाजार जाके दस समोसे, तीन कोल्ड ड्रिंक की बोतल, बर्फ़ी और कुछ चॉकलेट, कुरकुरे और चिप्स के पैकेट लेते हुए आना। खुशी से उत्साहित रश्मि ने अपने नौकर रघु को एक हज़ार रुपये देते हुए कहा। दरअसल आज रश्मि के मायके वाले यानी उसके पापा, मम्मी, भैया, भाभी, भतीजा, भतीजी आ रहे थे। वो यहाँ पे इस शहर में शादी में आए थे, पर उसके पहले रश्मि के यहाँ आएँगे। अतः रश्मि उनकी खातिरदारी की तैयारी में लगी हुई थी। कुछ देर बाद रघु बाजार से गर्मा गर्म समोसे, कचौड़ियाँ, बर्फ़ी, कोल्ड ड्रिंक और बहुत सारे बच्चों के खाने के आइटम लेके आया। थोड़ी देर बाद रश्मि के पापा मम्मी भी आ गए। सभी ने खूब अच्छे से नाश्ता किया और फिर सभी लोग शादी में जाने के लिए निकल गए। आज रश्मि रघु से बहुत खुश थी क्योंकि वो एकदम ताज़ा समोसे, कचौड़ियाँ, बर्फ़ी लाया था और हिसाब भी पूरा पूरा रश्मि को दे दिया था। दरअसल रघु उनके यहाँ अभी नया नया ही काम पर लगा था, अतः रश्मि को झिझक हो रही थी, पता नहीं बाजार से कैसा सामान लेकर आ जाए। लेकिन रघु ने रश्मि की सारी चिंता पल भर में ही दूर कर दी। अब तो रश्मि आए दिन रघु से ही कभी सब्जी, कभी फल, कभी किराने का सामान और अन्य सामान भी मंगाने लगी और उस पर आंख बंद करके भरोसा भी करने लगी। रघु बचे हुए पैसे लेकर रश्मि को ला के दे देता। रश्मि अपने पति राघव से भी उसकी प्रशंसा करती। एक दिन रश्मि के यहाँ किटी पार्टी थी, तब भी उसने बहुत सारा नाश्ता बाजार से मंगवाया और रघु ने सब लाकर दे दिया। एक दिन किसी काम से रश्मि को खुद बाजार जाना पड़ा और उसी दिन दुकान पे वो पहुंच गई जहां से रघु समोसे वगैरह ला के देता था। और रश्मि ने सोचा चलो गर्मा गर्म समोसे हैं, घर जाते हुए तीन चार समोसे ले जाती हूँ। और उसने समोसे के दाम पूछे, तब दुकानदार ने बनाया कि दीदी ये समोसे तो पैंतालीस रुपये के हो गए। रश्मि चुपचाप समोसे लेकर घर आ गई। फिर अगले दिन उसने फिर से रघु से पांच समोसे उसी दुकान से मंगवाए, लेकिन जिस घर से वो कल लेकर आई थी रघु वहाँ पे आया। रश्मि ने उससे पूछा, रघु समोसे कितने के लिए? तब उसने बताया, दीदी वो तो बहुत फेमस दुकान है, उसके यहाँ एक समोसा पच्चीस रुपये का है, बहुत लाइन में लगना पड़ता है, तब जाके मुझे ये समोसे मिलते हैं, पर समोसे बहुत अच्छे हैं। रश्मि को लगने लगा जब भी कोई रश्मि सामान मंगवाती है उसका दाम ये रघु बचा बढ़ा के बताता है। रश्मि ने ये बात अपने पति को भी बता दी। इतवार का दिन था। राघव ने रघु से कुछ सामान मंगवाया। तब रघु ने उसका हिसाब दिया। तब राघव को बहुत जोर गुस्सा आया। उसने रघु से कहा, रघु तुम्हें हमारे यहाँ काम करते हुए एक साल हो गया ना, हमने तुम पर आंख बंद करके भरोसा किया और तुमने हमारा ही गला काट दिया, और तुम्हारे हमारा गला काटने की हिम्मत हुई कैसे? तुम्हें क्या लगता है तुम जो हिसाब हमको देते हो हमें उसके बारे में कुछ भी नहीं पता चलता? तुम्हें हर चीज़ के दाम बढ़ा के बताते हो और हमसे ज़्यादा पैसे ले लेते हो। तुम्हें हम घर का सदस्य मानते थे और तुमने हमारे साथ ही धोखा किया। आज के बाद तुम इस घर में काम नहीं करोगे।
राघव, ये बात सुनकर रघु बहुत शर्मिंदा हो गया और बोला, नहीं नहीं राघव भैया, मुझे काम से मत निकालिए, मुझे काम की बहुत ज़रूरत है। मैं अपनी विधवा माँ का इकलौता बेटा हूँ। मैंने सोचा था थोड़ा सा आधा पैसा बचा लूँगा तो दीदी कौन सा बाज़ार जाके सामानों का ही दाम पूछने वाले हैं, इसमें तो मेरा थोड़ा फ़ायदा होता था। मैंने शुरू शुरू में सारा काम ईमानदारी से किया, किंतु बाद में मेरे अंदर लालच आ गया और मुझे लगा दीदी तो मुझ पर विश्वास करती है तो मैं कोई भी सामान किसी भी दाम का बता दूँ, दीदी आँख बंद करके मुझ पर भरोसा कर ही लेगी। लेकिन मैं गलत था। चोर कितनी भी चोरी कर ले, एक ना एक दिन तो पकड़ा ही जाता है। मेरी होशियारी मुझे भी धोखा दे गई, किंतु मेरा विश्वास करिए भैया, आज के बाद कभी आज के बाद ऐसा नहीं करूँगा। तब राघव ने रश्मि की तरफ़ देखा। रश्मि ने कहा, ठीक है, हम तुम्हें एक और मौका देते हैं, पर आज के बाद कोई गड़बड़ी हुई तो हम तुम्हें सिर्फ़ काम से नहीं हटाएँगे, बल्कि पुलिस में भी रिपोर्ट करवा देंगे। रश्मि को उसकी आँखों में पश्चाताप के आँसू दिख रहे थे। तो रघु ने निश्चय किया, कभी भी वो ऐसी जालसाजी नहीं करेगा। वैसे भी रश्मि जैसे लोग जो रघु को अपने परिवार का हिस्सा, अपना छोटा भाई समझते हैं, ऐसे लोग कहाँ ही मिलते हैं। तो रघु अपना काम ईमानदारी से करने लगा। आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।